गुरुवर को प्रणाम करते हुए आदेश चाहेंगे कि आप आदेश नहीं कि हम लोग और अनुमती दे कि आज की क्लास शुरू करें और कल बच्चों के कुछ क्वेशन पूछन पूछना चाहते थे कल हम लोगों ने संसद्य लोगतंतर के विकास के उपर बात की थी तो एक जो प्रणाम के बच्चों से कहिए प्रशन पूछें और मैं उसको पूछें पूछें पूछन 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 पू अब अपना पहला प्रश्ट पहले फिर से एक बार रिपीछ करिए आप अपना पहला पहले फिर से एक बार रिपीछ करिए अब कि सांसर को भं करने की शक्ति के पास नहीं जिए अपना माइक्रोफोन आफ कर दीजे और माइक्रोफोन ठोड़ा दूर रख के बोलिए तो क्या है कि हमारे सर्वोचे नयाले और उच्श नयाले को यह अरिकार नहीं नहीं है कि हमारेös लोग सभा को भंग कर सकें और हमारी जो राज्यसभा है वो हमारी कभी भंग नहीं होती है राज्यसभा का जो निर्माण है उसमें दो अर्षों के बाद एक बटे तीन सदर्श रिटायर होते हैं तो भारत के समिधान को पढ़ेंगे तो पता चल जाएगा आपको और भारत की लोकसधा के भंग करने का तरीका यही होता है कि भारत की लोकसधा में जो प्रधान मंत्री होता है वो हरिक्मेंड कर सकता है किसी एक खास इस सिती में कि लोकसधा को भंग करके अब चुनाव कराये जाए तो जो आपका सवाल है कि सर्वोच्य नियाले कोई अधिकार मिलना चाहिए तो यह नहीं है यह परंपरा हम लोगों को ब्रिटेन से आई हुई परंपरा को देख सकते हैं इसमें ब्रिटेन में वहां की जो house of commons है और house of lords है house of commons को कोई भंग नहीं कर सकता है जैसे हमारे हां की लोगसभा है लोगसभा का अपना कारिकाल होता है उस कारिकाल का पाश वर्ष वो पूरा करे या बीच में ही अगर लोगसभा बहुमत में या ऐसे किसी व्यक्ति को प्रधान मंत्री बनाने में अस्पल होती है तो ऐसे पर करके यह कह सकते हैं तो यह लोगसभा चलने लायक नहीं है और ऐसे परिस्तिति में फिर से चुनाव आयजूत किया सकते हैं अब इसको आप जो सब्ता के प्रिथक करन का सिध्धान्त है इसमें न्याय पालिका और आपके विधाई का और कारिपालिका के प्रिथक करन का जो और सिद्धान्त है इस प्रिथक करन के सिद्धान्त में किसी प्रकार का यह एक विरुधा भास नहीं है सरोच चन्याले खुद भी बहुत से ऐसे मैटर्स को नहीं लेता है अगर उसके तवाम फैसलों को देखेंगे अगर पार्लियमेंट में कोई बहस हो रही लोग सभा में तो सरोच चन्याले उसमें हस्तक्षेप नहीं करता है जैसा आप तो मैं बताऊंगा कि एक बार पार्लियमेंट में खुले आम नोट को दिखा खुले का गाया था और रूस्त देने के संदर्व में उसकी चर्चा की गई थी सरोच चन्याले से जब लोगों ने कहा कि आफ इसमें हस्तक्षेप करिए सवसего सभा तो अपने आपने जो लोग सभा है वही इसको ताइं करें हम इसमें हस्तक्षेप नहीं करेंगे दूसरी बात मैं आपसे कहना चाहूंगा कि लोग सभा खुद भी उन विवादों को नहीं टच करना चाहती उनके अपने रूल्स बने हुए हैं उन रूल्स के तहर कि सर्वोच्य नियाले में हैं अगर आप लोग बहुत थ्यान से देखेंगे एक पर्वियमेंट के लोग सभां के सदस्ने एक मैटर को उठाया थाया तो वहां पर अंपने दूसरे सदस्ने लोग सभा कि रूल बुक को कोट किया का कि यह पैगसस का जो मैटर है यह सरोच चन्याले में विचारा धिन है इसमें लोकसभा में इसका विचार नहीं किया जा सकता है तो इस तरह से दोनों एक दूसरे का सम्मान करते हैं, आनर करते हैं, इजब करते हैं और इसमें तवाम प्रकार के जब आप भैसलों का ध्यान करेंगे तो उसमें आपको पता सब देगा, इसमें बस एक छोटी सी बात हो जोड़ दूँगा, एक जमाने में ग्यानी जैल सिंग जो राष्ट्रपती थे, उनके चुनाव को ले करके एक प्रकार से बहस हुई थी, तब सर्वोच्य नियाले में जो बेंच बैटी वी थे जज़ेज की, उसमें खुद सर्वोच्य नियाले, खुद जैल सिंग राष्ट्रपती को भी बैठाय गया था, उसको अलग से आप पढ़ लिएगा, लेकिन मैं आपको इतना ही कहना चाहूंगा, कि लोग सभा को कभी पार्विया को सर्वोच्य नियाले नहीं भंग कर सकती है, भंग करेगा तो या तो राष्ट्रपती या उससे बेद पहले अधान मंत्री कहेगा कि अभी ये लोग सभा नहीं चाद सकती ह इससे भंग करेगा और राष्ट्रपती को रिक्मेंट करेगा, फिर राष्ट्रपती उसी रिक्मेंडेशन की अधाथ पर एलेक्शन कमीशन को कहेगा और एलेक्शन कमीशन जैसा करके क्लास ही मर्वता है, आट्टि 324 आफ इंडियन कास्टिश्यूशन के अंतरगत, फिर लोग सभा का गठन करें, और दूसरा सवाल पूछिए, क्या दूसरा इक सवाल था अपका? आप दूसरा सवाल अपका पूसरा सब्सक्राइब करें, अपका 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 इस तॉपिक है, नियोजन की अधालना और मिस्स अर्थदर्श था, अब लोगों ने इसके पहले, बी एसे सीन सोट इस कंटिम्टरेरी इंडिया के पेपर में, चार, इसके पहले, मतलब कल के पहले, चार हम आज पांच में टॉपिक उपर बात करेंगे, चुकि आफ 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 लाइन आज आए हैं, इसलिए, तोसरे हम की एक बार जो पीछे हम लोगों ने पहाई किया है, वो पांच टॉपिक जो है, उसके उपर हम फिर एक बार बात करके आपको मोटा मोटी बता दें, पीछे जो आप चूड़ गया वापके, उसको एक बार हम लोग 5-7 मिनट में देख लेते हैं, और आज ये तोसिक जो है, इसके उपर हम बात करते हैं, और जबता कि लिख लेते हैं, फिर आफ उसके उपर बात करते हैं, पहला और दूसरा इमिट लिखिये, ले लिजे किशी से, तो न अजलिय है, प्लाल डुक्णोमिक्स उन्मिक्स उन्नेंज सट इंग को एक जव्त लिखिये, वह वे सुन जैंघ है, मैं भारत के लिखел कि बता रहा हूं, और उस पुस्टा का नामत था दद प्लाण एकोनोमिक्स, प्लान इकोनोमिक्स, ये 2013 जद मैंने सिसत्स के हमारा जारत वा था मैंने जब मैं परिच्छा देने गया था तो पहला कुष्टन यहीं पुछा था यह किस्ति की पुष्टत है तो वह एम इसे सरीया ने लिखे थी और उन्होंने पहरी बार यह बताया था यह क्यों इन्होंने 1934 में लिखा था को याद होगा एक बड़ी ही भयावा इस्तिती में से पूरा उरोप बुज़र रहा था 1929 से लेकर 1932 की विच में क्या हुआ था आर्थिक मंदी आ गए थी और आर्थिक मंदी से जिस देश को सबसे सक्तिसाली माना जा रहा था जिसको सिर्मोर माना जा रहा था और जोएकि आर्थिक आधार पे उसके इ जाम धाला धाल गिर गए और इस्तिती बहुत ख़राब हो गई और बस्तुए बजार में मुझूद थी लोगों की परच्वेजिन पावर प्रहावित हो गई थी और इसे काराव पूरा विश्व तिर्फ एक देश को छोड़ के वो कोंसा देश था रूश रूश को समाजवादी धाता पनाया था उसको छोड़ करके संपूर भी युरोप खास करके और अमेरिका इस जोए कि आर्थिक मंदी के जाज़े फास गया थे मतलब आती उत्पादन हो गया था खरीदने वाला नहीं था खरीदने वाला इतनी था तो इस प्रकेजिंग पावत हुआ है माल लिजिए बाजार में बहुत उछो लेकिन आपके पाकटिक पईथा ही नहों आप खरीद पाएंगे समझ रहा ना वहीं तमस्त्या थी तो जो यह आर्थिक मंदी आई आर्थिक मंदी से निपटने के लिए उस दोरान के बैग और किस ने आर्थिक मंदी को निकालने के लिए किस अर्षास्त्री ने इस से भान दिया था तो बता सकता है कोई बताईए कौन सा सास्त्री है कौन सा प्लान ना लाए गया था प्लान करना जरूरी है प्लानिंग होनी चाहिए और वो प्लानिंग और दरस्था को लेकर होनी चाहिए देश की जैसे कि माल लिए के था जा कि अधिये घर में कोई आचानक में बीमार हो जाता है शुप तो में लगता है कि कुछ पैसे भचा के रहने था यह था है अभ प्लान बनांके穴 किशी को सुगर हो गई अजर मकि करते कि अ तिक ऐसे ही जब आर्थिक मन दिया ही पूरे विश्व में खासर के युरोप में और अमेरिका में के महसूस किया जाने लगा इस ऐसी इसी ती दुबारा उत परना हो इसके लिए प्लानिंग बनाने की मजबती प्लानिंग एक जैसी कोई स्थीज बनाई जा कोई एक योजना बनाए गया इसी हिस्से की इस इस तीस से दुबारा किसी को दोशारना होना पड़े इसके लिए भारत में भी भारत के एक बैज्यानिक एक किताब लेखे जब प्लांड एकोनोमिक ठीक और भारत में जब वो 1931 में हमारे आजब 1937 में चुना हुए ये 11 बिटिश प्रांटों में और उसके बाद भारत में एक राष्टी योजना समिती बनाई गई जो हाला नेहरू के अधिक्षतान में जो कि भारतियों को पहली प्रसासम में हिस्षेदारी की बात रुए जो जब रहे हैं तो योजना कैसी बनाई जो कैसे क्रियानवित की जाए इसके लिए 1934 में National Planning Commission कमेटी बनी जिसमें जो हाला नेहरू जो है की उसके अधिक्ष्ट बने और योजना कैसी बननी चाहिए किस मद में कितना खर्च किया जाना चाहिए उस खर्च करने का उद्दे से क्या होना चाहिए उस माध्यम से कितना जो है की बचाना चाहिए और उससे क्या पाइदा होगा राष्ट को यह सारी सोच करके प्लानी की बात हुए इसी की अगली कड़ी में बाम्बे प्लान बना 2445 में उद्योग पत्यों ने मिल करके बाम्बय प्लान बनाया और द्रास्था को और गती देने के लिए भारत के उद्योग पत्यों ने मिल करके बाम्बय प्लान बनाया और फिर जब भारत सोतंतर हुआ भारत के मूझ सम्मेधान में तो नहीं नेकि सम्मेधान एकतर संस्थाएं बनाए गयी जैसे योजनायोग जैसे राष्टिय विकाज परिश्थ इनका जिक्र सम्मेधानिक संस्थाएं नहीं है समयधानिश संस्थाय नहीं है, समयधानिश संस्थाय मतलब यह है, कि समयधान ने इसका कोई जिक्र नहीं है, लेकिन यह उतनी ही महत्पूर थी, और यह Planning Commission अभी जो-चार साल पहले तक काम करता रहा है, जो 1950 में बना, और धोचार साल पहले तक यहांनी करीबन करिवन 70 साल के आस्पार 70 साल करिवन रहा और उसके मार्जम से भारत में कृष्वी के च्छतर में उद्योग के च्छतर में इस्छा के च्छतर में विकास करने के लिए यह जोजनाय की मुर्ट रूप जो है की पेउटारी गई थी इस तरह से नियोजन की दूआ धाना है वो है जो हम बताएंगे कि बदान के भारत कि स्ट्रव्टा को बारत सुष थाहनार रिष्फ ए नियोजन दो प्रकारका होता है एक तो लोक्तंत्रातमाक सातन के अंतरःगत नियोजन ओसरा है प्लाणि खाल के मैं आजिया सक्तित है उस न्योजन में जो भारत में न्योजन के बाद की गई उसमें रखा जा सन्चप्ट किस वार है भूजी वादी अर्थ वादी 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 और समाजवादी अर्धिवस्था के मतलब था, इस संसाधन के संपूर साधन पे राज कादिकार था, और वित्राण और पाधन का जिन्टर भी अराज की उपनी था, ठीक, लेकि तुमस्ट्या यह से कि भाराथ स्वतनतर हुआ था, तो नो तो पूरी तरह से पुजवादी अ बनती थी भारत सुई बनाने के लिए आतम देर नहीं था, अगर वो पूरी तरह से समाजवादी अर्धिवस्था को अपना लेता तो यहां ते पूजवादी अंदुन के द्वरां भी ते लोगों के साथ उनका हो साथ, अगर भारत पूजवादी अर्धियो करता हैं दल्युल के पहारत निंकि अभारत ता राजञी है ना तो उसन पूरी तरे से समाजवादी आवlaw tor शना को पनाया और ना तो उसने पुड़ी टरे से पुजिवादी आफ्बार्था करें अपाया उसरे मिसरत आफ ज़ॉधा चर्फ चान उनका एभार्था करें अरन Wi-la बाद॥ा तर अन्य है वो पुजिवादी था यानि यह जोड़ चेतर को भी को भाट मोंका दिया गया है कि इसमें सरकार ने खुर उड्यम लगा है जैसे रेलवे जैसे डास तुमांगे उच्छेतर थे जैसे सेमेंट वाले पुरू में सरकार ने पूरी तरत पुजी पतियों के हाथ में इसलिए नहीं दे दिया देश को क्योंकि भारत जो है 190 साल तो गुलाम था और एक ब्यापारिक कंपनी ने जो है कि उसको गुलाम बनाने की प्रक्रिया शुरू की थी तो इसलिए भारत इससे बचा और 1990 तक जब तक कि बहु लीजी छित्र में कुछ बिशेश उद्योग थे और सरकार के नियंत्रम के कारण जो है कि अगर आप अगर आप घर में किशी से बात करिए जो लोग बड़े होंगे उननी सो लगदे से पहले सेमेंट जो था वो जो खाद मिलता ना वो जो राफाइनी खाद होता है जो सोसाइट्री मिलता है वो ही जो सेमेंट यो मिलता था क्योंकि उसको सिर्फ कौन बना सकता था तरकार बना सकते थी लेकिन इसके बाद इसको प्राइबेस ट्रेक्टर में दिया गया तेमिट को मोटर वाहन यहीं नहीं टेली फोन जो आप लोग फोन करते हैं कि दो हजार तक तुढ दो हजार तक फोन जो था वे स्टेकर संबल था यानि जिसके घर घर वे सोन था यानि बड़ा आलमिठाव हो मोईल की बात कह Ciao मुबाइल के मुख मंत्री और सुखराम संतार मंत्री उनके पहनी बार मुबाइल बात हुए 1997 में उस समय को बहुत आए लोग उसके दुचार सब्सक्राइब पैदा वीज़ोंगे अब उस समय फ्रॉंग था वो इस्टेटर सिंवल हुआ करता था लेकिन जब दो हजार 1994 से 2004 वाली सरकार आई तो आप देखेंगे उसकी नीटियों और जब इसको प्राइबेर स्क्राइब में दिया गया हर हादमी के फास्टोन है अब टेलिफोन का काम खतम हो गया नहीं तो उससी वो टेलिफोन रोज बिज़ा रहता था और बिये सेनल के जो करमचारी कि अपने आपको राष्टती के बाद दूसरे नमर मानते थे तो कि वो किसी की वी लाइन कार सकते थे किसी का इस फोन खराब तो नहीं जा सकते थे सुझ रहा ना क्योंकि वो गवर्मेंट सेक्टर में था पंदिस्तों इसक्यांबे की निव एकनोमिक पॉलिसी के बाद सिर आप कराम कानियन उत्रत जाजा था समझ गया ना तो इस तरह से भारत ने नियोजन की जो संकल्पना इसमें आपनाया कि अपना है और मिशडित अर्फभी अर्फभुषा का मतलब होता है कि पूजवादी अर्फ भी प्रूजवादी जुश्टा को भी तो इस तरह कि आपको बताने के प्रयास किया है बाकिया हम गुरूज से आगरा करेंगे आप माग्लेसन करें बहुत बहुत धन्यवाद पत्रपाल जी बहुत धन्यवाद मेरी आवाज आ रही है हाँ हाँ सब्सक्राइब बहुत अच्छा विशाय आपने आज बच्चों के बीच में डिस्क्स करने के लिए रखा है और बहुत अच्छा आपने कुछ प्रशन भी उठाए कि मंदी के समय में कौन सा वो आर्थिक चिंतक था इसके बारे में आपने पूछा बच्चे बता नहीं पाए जो जे अम कीन्स एक बृतेन का इकोनोमिस्ट था जे अम कीन्स जिसने पर्चेजिंग पावर की थियरी दिया जिसको 1932 में नोबेल प्राइज मिला एकनोमिक्स का उसी के थाथ अमेरिका ने एक न्यू डील पालिसी फ्रैंक्लीन डी रूजवेल्ट 1932 में वहां का प्रेसिडेंट होता है हुवर को हटा करके डिमाक्रेट होता है और 36 में जब वह चुनाव अरता है दुबारा तो जनता से पूछता है कि क्या अच्छे दिन आ गए वहां की जनता कहती है कि हाँ बहुत अच्छे से अच्छे दिन आ गए वह पर्चेजिंग पावर बढ़ाने की नीथी को जे अम कीज जो बिटिश एकॉनमिस था उसने दिया और आपने बहुत अच्छा विश्वेश्वरईया जी का नाम लिया जो की आपके मैसूर राज जी के मंत्री थे काशी हिंदु शुद्याले में भी उनके नाम पर हॉस्टल बना हुआ है और उन्होंने प्लानिंग के संधर में पुस्टक की रचना की प्लानिंग का विचार मुख्यता है इससे भी पूर अगर आप देखे तो लेनिन के समय से और लेनिन के बाद श्टालिन के समय से सोवियत यूनियन के डेविलोपमेंट का एक प्लाइंड डेविलोपमेंट का चिंतन जो है वहां पर क्रस्टूप किया गया यह प्लानिंग का जो चिंटन आपने बहुत सही कहा कि प्लानिंग कमेटी एक बनाई गई तो सुभाष चन्वोस कांगरिस के प्रेसिजेंट थे तो पंडिजवारला नहरू के नेतृत में एक प्लानिंग कमेटी बनती है 1938 और उस प्लानिंग कमेटी के जो पूरी बी एक्यू के केंदरी कार्याले में उपर जो यूनाइटे जेक्स और गवर्न्मेंट पब्लिकेशन सेक्सन है उसमें वो रिपोर्ट पड़ी हुई है चोटी चोटी रिपोर्ट है कम से कम पचास रिपोर्ट होंगी और उस समय के जितने भी भारत के वैग्यानिक थे बारे में एक अध्यान प्रस्तुत किया गया कि क्या इनका पोटेंशियल है क्या इनकी संभावना है और उस प्लानिंग कमेटी के माध्यम से पूरे भारत वर्ष को कैसे इसने संभावना है और से कैसे आगे बढ़ाया जाए इसके बारे में वो रिपोर्ट तैयार की गई प्लावना नेहरू के नेतृत में और बहुत अच्छा आपने बताया इस इधि प्लानिंग कमेटी की चर्चा के दोर में टटा विर्ला प्लान या बॉंबे प्लान करने ह माउंबे के घराने के बिज्नेस घराने के 20 लोगोंे या 50 लोगों तो एक उस में नाइननिटीन पुझी जो है वो प्राइवेट सेक्टर के लोग लगाएंगे एक ऐसा सेक्टर होगा जिसमें कि सरकार पैसा लगाएगी उसको पब्लिक सेक्टर की अवधारां के लूप में देखा गया जिसमें तुरंत लाव नहीं मिलेगा लाव के लिए जे स्टेशन पीरियड होगा जे इस तरह की अवधारां के बाद जब हिंदुस्तान 1947 में आजाद होता है तो 1948 में एक पहली इंडस्ट्रियल पारसी का डिकलेरेशन होता है 1948 की इंडस्ट्रियल पारसी इस इंडस्ट्रियल पारसी में खुल करके ये बात कही गई पब्लिक सेक्टर प्राइवेट सेक्टर औ कही गई और यह कहा गया कि यह सबने पहले कहा कि पब्लिक सेक्टर जिसमें कि लॉंग जेस्टेशन जेस्टेशन पीरियड जेस्टेशन शब्द का आप लोग अंग्रेजी का हिंदी अनुबाद डिक्शनरी से देख लिजेगा जब कोई काम करते हैं उसका परिणाम निकलने में जो time gap है वह gestation period कहा लाता है तो कहा गया कि जिस business में अधिक पैसा लगेगा उसका परिणाम आने में बहुत दिन लगेगा वो पूरा का पूरा सभी की बिजनेस सरकार अपने हाथ मे लेगी और वह बिजनेस जिसमें पैसा लगा है तुरंत लाँ मिल जाएगा वह प्राइबेट को दिया जाएगा भारत के चुक्छिप प्राइबेट सेक्टर उसमें इतनामजबूत नहीं था इतना उसके पाश पैसा नहीं कि लंबे समय तक वो पैसा लगा करके वेट करें लाब के लिए तो इसलिए उनको कहा गया कि आप सब बकादा उसमें आप इंडस्ट्रियल फारसी एरपोर्ट वगर हुआ यह सब जो जहां पर बहुत बड़ी बड़ी हैवी पूजी लगनी थी उन सब ने सरकार का सेक्टर रखागा और प्राइवेट सेक्टर जिसने बहुत छोटी-छोटी चीजों को बना करके लाव कमाया जा सकता था और उन्हों को दिया गया इवेन उस सी कंपनियां जो है एक छोटे बिजनेस के रूप में आई और उनकी मोनोपोली बनी मोनोपोली मत्दब कि अब जैसा कि 1991 की चर्चा इस संदर में होती है कि 1991 आते ही लाइसेंस राज खतम हो जाता है कि यह जो 1948 के अंतरगर्त एक प्रकार का लाइसेंस राज भी होता है जिस में कि जिनको जिस छेत्र में बनाने के लिए अनुमत दी गई है प्राइवेट सेक्टर को उन्हीं को दिया जाएगा और ऐसे नहीं कुछ ब्रिटिश पीरियड में प्राइवेट सेक्टर थोड़ा बढ़े हुए थे जैसे कि जहाज रानी का सेक्टर था जो टाटा के अध कि उस समय के चिंतन का क्या परिप्रेक्ष था प्लानिंग कमीटी और प्लानिंग कमीशन का और इसी संदर में बात और आपको ध्यान में रखनी चाहिए कि 1949 में Government of India का एक बहुत बड़ा declaration आया जो declaration जाकर 1991 में समाप कर दिया गया जब new economic policy आती है वो declaration था कि भारत में विदेशी पूझी कितनी लगेगी उस declaration में कहा गया कि भारत में कोई भी विदेशी पूझी लगेगी तो किसी भी concern में किसी भी enterprise में भारत में विदेशी पूझी 49% से अधिक नहीं लगेगी जिससे कि कि किसी भी भारत के enterprise का किसी भी concern का कोई विदेशी ownership नहीं कर पाएगा dominant ownership except उन छेत्रों के जहां पर कि आपके पास technology available नहीं है भारत वर्ष में बहुत से ऐसे छेत्र जिन में technology नहीं available थी जैसे आप देखे union carbide का नाम आपने सुनाओगा जो 1984 में जो आपके union carbide का blast हुआ था भोपाल में जो बहुत से लोग chlorine पूरे शहर में फैल गए थी बड़े लोग अंधे हो गए थे वो United States of America के अधीन था 100% United States of America के अधीन उसको रखा गया था कि वो technology आपके पास नहीं थी लेकिन बाखी जिसमें भी आपके पास technology थी उन सबने आपका control भारत का 51% था और इस संदर में contrast के लिए आप देखें कि 91 और उसके बाद 2022 तक आप याते भारत में कुछ इस तरह से क कि आगया कि अब विदेशी मुद्रा किसी भी concern में 90% लग सकती है कुछ में 100% भी मुद्रा लग सकती है और यह सब पूरी परिसितियां पैदा होती है यह आपको थोड़ा बताना चाहूंगा कि किस तरह से 1991 में भारत में एक ऐसी सिति पैदा हो गई कि भारत के पास विदे वो गोल्ड लिटरली भारत से जाकर बैंक आफिंग लैंड में गिर्वी रखा गया तब एक बिलियन डालर मिला वो उससे पूरी परिस्थिति के दोर में भारत में एक लिबराइजेशन प्राइबेटाइजेशन ग्लोबलाइजेशन का फेज शुरू होता है उसके contrast से independent होता है तो चुकि जवाहरलाल planning committee के chairman थे तो सतंत्र होने के बाद हुआ कि हमें development करना होगा तो वो development में हम लोगों को planning commission बनाएगा और planning commission का जो पहला document 1951-52 से लेकर 55-56 तक का जो planning commission का जो document है लगवग इसी date के आसपास का उसमें जो पहला वाक की लिखा हुआ है जिसको जवाहरलाल नहरूब महलोनभीस पीसी महलोनभीस नाम था जो एक physics के ब्यक्ति थे कलकटा में उन्हीं ने institute of statistical studies के स्थापना किया पीसी महलोनभीस ने और पीसी महलोनभीस ने इस बात को रखा और जवाहराल ने कि भारत के अगर आप planning commission के document का पहले planning commission के document को अगर आप पढ़ेंगे जो internet पर available है तो उस planning commission क उसमें लिखा हुआ है कि the state shall be at the commanding height of the economy ये वाक के जो है आपको बहुत अच्छे से जानने की जरूरत है the state shall be at the commanding height of the economy planning commission के document का प्रफम पंचवर्शी योजना के document का ये पहला एक sentence है कि राज्य अर्थ ब्यवस्ता के शीर्ष पर रहेगा अर्थात पूरी की पूरी अर्थ ब्यवस्तात राज्य के control में रहेगी और बाकी सभी जो अर्थ ब्यवस्ता के हैं वो राज्य के control के अधीन रहेंगे और जैसा मैंने कहा कि भारत में एक आर्थिक license का राज्य शुरू होता है अगर आप प्राइवेट सेक्टर में काम कर रहे हैं तो आपको कोई competition न मिले आप अपना काम करते रही है जैसे आज आपके देश में प्राइवेट सेक्टर को कोई license की जरूत नहीं है आजकर एक नया शब्द आया हुआ है इदर पांच-शा साल से बहुत पत्ता पुला रहे है इस टार्ट अप शब्द आया हुआ है आप कोई भी business करना चाहते हैं इस टार्ट अप करिए सरकार आपको बहुत सी योजनाएं आजकर सरकार की आई है हज्जारों करोड की योज लेते थे नए रीजीन के तहब जो नया paradigm shift हुआ है जो एक सोच में परिवर्तन हुआ है उसमें है कि तमाम प्रकार के स्टार्ट अप खोले जाए और स्टार्ट अप के माध्यम से कई लोगो को रुजगार दिये जाए और इसमें बैंक बहुत लिबरल में फाइनेंस करें क कोई गारंटी लेने की जरुतना ही बैंक को और इस तरह से हज्जारों करून रुपया भारत के बैंक को इयर मार्क कराए गया सरकार के माध्यम से जब अहर लाव के समय कि बैंक प्राइवेट सेक्टर के बैंक ते जिन बैंकों में से खासर से 14 बैंकों का निसलाइजेशन इंदिरा गांधी जब प्राइम मिनिस्टर होती हैं तो वो करती हैं फिर बैंक सरकार के अधीन आकर के उनकी जो रिन देने की नीतिया होती हैं उसमें बदलाव आता है और उसके माध्यम से बहुत से गाव में देहात में कोल्ड स्टोरिज खोलना है ट्रैक्टर लाना है ब और बहुत से बैंक आये हुए हैं जो प्राइवेट सेक्टर के बैंक है यद्यदी हो सभी रिजर्व बैंक आफ इंडिया के ओवराल सुपरविजन में हैं तो जो ये प्लानिंग कमिशन का जो कॉंसेप्ट है और जो मिश्ण अवावार से बहुता है इस संदर में आप लो विकास की रफ्तार क्या थी विकास की रफ्तार को पता लगाने के लिए एकोनॉमिस लोग एक जीडीपी कव्रेव करते हैं ब्रास डिनस्टिक प्राडक्ट हर साल पूरा जो कुछ भी प्रडक्शन हुआ जो सर्वीसेज में हुआ जो गरिकल्चर में हुआ जो सपचाज से लेकरके और 19 से क्यामबे तक के बीच के बढ़ोत्री को जो प्लानिंग के समय की बढ़ोत्री है वो दो से लेकर के तीन परसेंट के बढ़ोत्री लिखाते हैं कुछ एक अपवाद के वर्ष हैं जैसे इमर्जनसी में 1975-77 के बीच के जो विकास की दर है वो दस विकास की दर है, इमर्जनसी के दौर की, यह कोई फैक्ट है, यह कोई मुझे नहीं कहना है, यह आप इसको देख सकते हैं, फिर उसके बाद विकास की दर, तीन-चार परसेंट, दो-तीन-चार परसेंट, जिसको बढ़े ब्यंग बे लोगों ने कहा, कि हिंदू विकास दर, इसे हिंदू ग्रोथ रेट कहा गया, और यह हिंदू ग्रोथ रेट को जब अमर्त सेन, जो नोबेल प्राइज पुरसकार, हमारे एकोनामिस्ट हैं, सम्मानित, उन्हों ने जब इस पर अपनी कडम चलाई, उनकी किताब है, उन्हों ने कहा, कि अंग्रेजी राज जी के द दौर दो से तीन परसेंट या तीन से चार परसेंट कभी कभी थी, कभी दस परसेंट थी, लेकिन अंग्रेजी राज जी के दौर के विकास की जो दर है, उसको उन्हों ने बताया, अपनी किताब ने, नोबेल प्राइज विनर एकोनामिस्ट ने, कि हमारे देश ने, अंग टीम बना करके, प्लानिंग के माध्यम से, कि भारत के पास जो भी सीमित पैसा है, विदेश से भी पैसा हम मंगाएंगे, लेकिन वो इस बास से बहुत जिक चैतन्य थे, जो दादा भाई नवरोजी का जो विचार था, दादा भाई नवरोजी का था कि भारत में प्लेशी मुद्रा को फिर उसी तरह से बढ़ावा देंगे, तो हमारे देश से बहुत अधित धन का निश्रुमन हुगा, यह जवाहरलाल उनके समय के तमाम एकोनामिस्ट का चिंतन था, लेकिन 1991 के बाद के चिंतन में बहुत बढ़ा बदलाव आता है, और 99 के साथ ही, 91 के चिंतन के साथ ही, पूरे वर्ल्ड के चिंतन में भी एक बड़ा भारी परिवर्थना आता है, जिसको कहते हैं, 1998 का चिंतन, 1998 का चिंतन होता है, World Trade Organization, WTO का चिंतन, और वो चिंतन, 1945 से लेकर के, 1998 के बीच में पूरे विश्व का चिंतन है, 1990, 1945 का चिंतन को कहते हैं, G.A.W.T. का चिंतन, General Agreement on Trade and Tariff, यह G.A.W.T. जो यह संस्था है, यह संस्था अपने आप में तैं करती थी, कि लोगों के बीच में ब्यापार का क्या रिस्ता होगा, और उसमें एक देश से दूसरे देश में सामान जाने पर, टैक्सेशन का जो सवाल था, कि 400% टैक्स लग जाएंगे, 500% टैक्स लगेंगे, आज आपको जानकारी के लिए बता रहा हूं, कि पूरे विश्व में, जो उरुग्वे नामक जगह में, उरुग्वे राउंड आफ टॉक्स हुआ, तांस अमेरिका के देश में, जिसमें त सवें सिद्ध मानेता थी, कि अगर विश्व में बाजार को बढ़ावा देंगे, आपस में वस्त्रों के आदान-प्रदान को बढ़ावा देंगे, तो विश्व में GDP वगरा का बहुत तेजी के साथ विकास होगा, और जैसे ही GDP का विकास तेजी से होगा, तो लोगों को र अच्छे धंग से इकोनामी भी बहुत तेजी के साथ डेवलप होगी, यह बात 1998 की है, जिस बात को जान करके आपको मिश्वित अर्ष व्यवस्ता के संदर में अपनी बात को जानना पड़ेगा, कि किस तरह से जो एक पाराडाइम चेंज जिसे कहते हैं, जवारलाल नहरू का पाराडाइम, मिश्वित अर्ष व्यवस्ता का पाराडाइम, पब्लिक सेक्टर, प्रावेट सेक्टर और जॉइन सेक्टर का पाराडाइम, पहली पंचवर्शी होजना की इंफैसिस, अग्रिकल्चर का पाराडाइम, दृती पंचवर्शी होजना का, इंडस्ट्री के प्लान बनता है और पुराने प्लान को हटा करके नए प्लान की दिवस्ता किया जब जनता पार की पावर में आती है उसके बाद फिर इंदरा गांधी के समय के प्लानिंग और इंदरा गांधी के प्लानिंग बाद राजीव गांधी के समय का प्लानिंग और उसके बाद फिर व्यवस्ता में एक संरचनात्मक परिवर्तन किया जाता है वो संरचनात्मक परिवर्तन जो संरचना जवाहर लार्व के समय में आजादी के बाद के समय की जो हमारे देश की आर्थिक संरचना थी उसमें टोटल परिवर्तन होता है जहां पर कि जिसे डॉक्टर संतिपाल ने ये पुझिवादी व्यवस्ता होगी और समाजवादी व्यवस्ता जिस पर उत्पादन वित्रण और विनिमय पर समाज का या राज्य का अधिकार होगा आज जिस अर्षव्यवस्ता से हम गुजार रहे हैं उस अर्षव्यवस्ता को हम कहते हैं कि उत्पादन, वीत्रण और विनिमेपर अधिक से अधिक प्राइवेट सेक्टर का कबजा किया जाए आप देखिए कि इस समय तमाम बड़े-बड़े प्राइवेट सेक्टर जो अस् आध्यम से हम बहुत से पैसे लगा रहे हैं और इंफ्रास्ट्रक्चर लगा रहे हैं इतना अधित इंफ्रास्ट्रक्चर हम डेवलफ कर रहे हैं कि उस सन्धर में उन्हों developers करने के चलते हमारे देश में कुछ इस तरह का वातावन बनने जा रहा है जो सको मैंने पहले दिखा कि हमारे द्रभे में ऐसे स्टार्ट उप बने जा रहे हैं इसी संदर्व मने उन्होंने युनीकुर्ण शब्द का प्रिविव किया है एक एक हईसे जंत की चर्चा होती हैं जिसके आप엔 एक occur लेकिन उस्टार्ट उप को कहते हैं जिस स्टार्ट उप को start करने में एक billion dollar लगे मैं आप परसे सूचित कर रहा है जानते हूंगे लेकिन फिर भी सूचित कर रहा हूं इस समय unicorn ऐसे start up जिसमें एक billion dollar लगे हैं वो सबसे अधिक अमेरिका में है सेकंड नंबर पर चाइना में है और थर्ड नंबर पर इंडिया में अर्फाज इंडिया जिस रास्ते के विकास को अब अपनाईा है उसमें निक्स्डिकानमी का जो गौब्रमेंट का जो रोल था उसको बहुत अधिक कम कर दिया गोदनें अब गौब्रमेंट का रोल इतना ही है उनको जो है वह अन्मुहया कराया जाए लेकिन उन लोगों को इस बात के लिए प्रेडित किया जाए कि अगर वो पढ़ लिख ले रहे हैं तो सरकार के ऊपर नवकरी के लिए ऐसे सीधे निर्णे मुखा फेक्षी होने के बज़ा सरकार अभी भी करेंगे हम जाब देंगे प लेकिन आने वाले समय का जो वातावर्ण दिख रहा है वो ऐसा दिख रहा है कि जैसे हर जगह इस तरह से चीजों को डेवलक किया जाए कि व्यक्ति स्वयम खुद मुखताब हो करके अटानमस हो करके जैसे आप पूरे भारतवर्ष के सभी राजियों का सर्वेक्षन करें और आप पाएं कि कहां के लोग बहुत अधिर सरकारी नौकरी के पीछे पड़े रहते हैं और कहां के लोग भ्यापार करना चाहते हैं तो आपको लगड़ग छित्र दिखाई देगा जो भी नीती आयोग बना है जिसके बारे में डट्र सुतिपाल ने चर्चा किया नीती आयोग ने पूरे सभी राजियों के 17 परामीटर के अधार पर सभी राजियों का मुल्यांकन करके एक हाइरार्की बनाया है उस हाइरार्की में कहा कि सबसे टाप पर कौन राज्य है और जो सबसे नीचे हैं उनको नीचे नहीं का उनका यह इंप्रूव कर रहे हैं बड़ी अच्छी भार्षा का प्रियों किया है प्लानि जो आपका नीचे आयों के जो कौन कांथ हैं उसके चीफ हैं बनार्स में पैदा हुए हैं वो आई एस ऑफिसर का पर पर हैं तो उन्होंने कहने का पर यह है कि अगर आप मिक्स्ट इकॉनमी को समझना होगा प्रथम पंचव बन बेर रखना पड़ेगा कि जवाहरला के समय जो मिलंग कमीटी है मिलंग कमिशन है उसका उसके सामने जो चुनवती है उस चुनवती में यह नहीं कहा जा सकता है कि जवाहरला ने किसी प्रकार से कोई कमी किया वो सोच उस समय की अर्धव्योस्जा का वह एक बहुत अच के समय का जो प्लानिंग का प्लान किया गया उसको लोगों ने कहा कि last 活icle lost we can last one may पहले के जो डीगथक थे वह labeled lost one एक खो दिए उन कुछ लोगों का कहना है कि जो NICK 51 ंने में which Cultural same होता है economy में अगर वही 55 one 50 में लागू हो होता है यह अपने आते हैं कि स्पेक्विलेटिव क्रेश्चन है जिस पर वाकई इतिहास के विद्यार्थियों को एकनॉमिक्स के विद्यार्थियों को सोचल साइंस के विद्यार्थियों को या और भी जो जर्रल जर्रलिस्ट है उनको सोचने की जब होता है कि जवाहनलार के समय में ही अगर मनमुहन economics 1951 में लागू हो गई होती तो भारत का क्या भूशी होता है यह कि speculative question है जिसका उत्तर मैं देने की कोशिश करूँगा आप लोग अपने भारत में विदेशिप पुझी आपके देश में dictatorship को लागू करती किसी एक political party की dictatorship होती जैसा कि वो तमाम देश जहां पर multinational company ने अपनी पुझी लगाया उन देशों में जब democracy का प्रयास किया गया तो उन उसने वहां की multinational company अमेरिका की ती इनका वहां के ताबे के ख़दानों पर कभजा था उसने उनको nationalize कर दिया nationalize करने के दस दिन के अंदर ही चिली का जो वह democratic नेता था वो मार दिया गया और वहां पर एक dictatorship कायम हुई और वो डिक्टेटर बहुत लंबे समय तक वहां डिक्टेटर रहा और बाद में उसको जो है international court से उसको गिरफतार किया गया बाद में खरो छूट गया और बहुत अधिक अमानवी बाते उनके देश में हुई तो एक भारत जो एक democratic country रहा उस रास्ते पर वो आगे बढ़ा वो चीज़े उसमें नहों पाती या अगर आप फिर contrast करिए चाइना से contrast कर लीजिए आप अपने को वो 1949 में आजाद होते हैं तो चाइना का जो development है वो भी एक प्रकार के माव जदाउं के अंतरे तुमें एक प्लांड development है जो Soviet Union के concept से प्रवागत है लेकिन माव से तुम के development में एक बड़ा ही विचित अभी है इसलिए मैं यह चर्शा कर रहा हूं कि आप अपने planning commission के contrast में सवच सकें पूरे विश्व में क्या-क्या हो रहा है उससे तो चाइना में जिस तरह का development होता है खासर से 1980 तक जब तक कि बहुत से तुम उनके देश में हैं उनके सांस्कृतिक करांती होती है उनके विश्विद्याने बंद केर दिया जाते हैं सब लोगों को कहा जाता है कि खेत में जाओ काम करो और उस सांस्कृतिक क्रांती के और में सब लोगों को वस्तताइं कर दियाते हैं कितने कपड़े पहने हैं दो हाफ पैंट दो शाट पहन करके खेतों में काम करिए और एक खास किसम से पुझीवादी विकास हो देश में बहुत अधिक आर्थिक उन्नति हो उसके खिलाफ माउच से तुंग थे जो की एक खास किसिम के मार्ज्वादी चिंतन से प्रभावित थे मार्ण स्वादी चिंतन से प्रभावित वह विश्व के δो महान देश उभर करके आते हुए दिफ्तेक सोवियोत यूनियं जिसका स्टालिन और उसके पहले लेनिन और खासतावर से चाईना यह दो बड़े मानक देश उत्पन होते हैं प्लांड इकानमी के लेकिन जहां पर चाइना में प्लांड इकानमी 1980 में खतम कर लियाती है Communist Party की कानमी Communist Party power में रहती है जो कि इसको कदें Deng Xiaoping जिनका नाम है वो वहां पर आते हैं और 80 से ही उस रास्ते को अख्तियार करते हैं Deng Xiaoping जो भारत वर्ष में 91 से रास्ता अख्तियार किया आता है जो इस री स्ट्रक्चरिंग आपदी कानमी इसलिए आप देखिए कि पूरे विश्व में चाइना अपने री स्ट्रक्चरिंग आपदी कानमी के कारण 1980 से पूरे विश्व में चाया हुआ है आज विश्व में कोई भी ऐसा देश नहीं है कोई भी ऐसा देश में कर रहा है अमेरिका को छोड़ दीजे थोड़ी के लिगे लेकिन सामाने तक कोई ऐसा देश नहीं जापान को छोड़ दीजें, बहुत से लोकों को छोड़ देंगे, लेकिन बाकी विश्व के कोई ऐसे देश नहीं है, जो चाइना से करजा ने लिया हूँ, और चाइना से करचा लेकर के चाइना पर निर्भर नहों, और चाइना करचा कर से दे रहा है, वह उन्से करचा लेकिन आप उमारे कर्चे से जो सब चीजों का निर्माण करेंगे वो हमारे इंजीनिया और हमारी कमपणियां जाकर आपको निर्माण क्रता में बहुत तो जिन भी परिस्तितियों में भारत और चीन का जो युदुय उसे भारत के लिए थोड़ा साउधान हुए लेकिन आज भी भारत और चीन के बीच में जो ब्याफार का रिस्ता है उस ब्याफार के रिस्ते का जब आप धेन करेंगे तो आप पाएंगे कि अब भी चीन भारत को जो भारत चीन को सप्लाई कर रहा है और चीन भारत को सप्लाई कर रहा है तो उसमें चीन अभी भी 30% आप से अभी सप्लाई कर रहा है और किसी भी शहर का आप भारत के अध्यन करेंगे तो आप पाएंगे कि चीन का सामान फ्लड कर गया है भारत के लोग अपना सामान बेच न पाएं अगर भारती सरकार होश्यार न हो और भारत में खास किसम का नैशनलिजम चीन से आकर गरके बेच कर लाब कमाना उनको लाब उनको अधिर लाब प्रत में लगता है तो चीन में में अभी यह खास के विजनус किया उननों कि कंपनी थी वो विदेश की मल्री नेशनल कंपनी उन से अधिर सस्ते वे सामान देकर के कहा आउんな कांग करो फॉर पिशनेस नहीं कि आप चाइना के मॉडर को भी देखिए और फिर भारत के प्लानिंग कमिशन और जो ये नया चेंज जो कंट्रास्ट हुआ है उसको भी आपको देखेंगे और इस परिप्रेक्ष को ले करके जब जवाहरलार के समय के इकोनामिक्स को उनकी मिक्स्ड इकानमी को पॉब्लिक सेक्टर प्राइबेट सेक्टर और जॉइंट सेक्टर को समझेंगे तो आप थोड़ा एप्रिशियेट कर पाएंगे कि उस जमाने में जो ये बात जवाहरलार और महलानीज कहते हैं कि इस स्टेट साल बी एड़ दी कमा करा देती हैं भारत के जैसा कि आप देखेंगे कि आजादी के लड़ाई के दौर में जब राष्ट जब भारत के तमाम राज्य रोग जो नेटिव स्टेट मिल रहे थे तो आप देखें ट्रागन कोर के मंत्री ने क्या बोला था उसने ब्रिटेन से कहा कि हम स्वतंत्र हैं कि यह बात कहां से पता है अगर आप लोग लाइबरेरी जाते होंगे यह यह खूक लाइबरेरी के ट्रांसफर अफ पावर के डाकूमेंट का बारहा होएं पढ़ियेगा यह लास्ट वालिउम पढ़ियेगा ट्रांसफर अफ पावर का वालिउमस है 1940 से 1947 तक के बीच का भा सब्सक्राइब पावर की डाकुमेंट में यह बात लिखी हुए है कि बृटेन कह रहा है कि भारत को छोटे-छोटे टुकडों में नहीं बढ़ने देना अगर यह छोटे-छोटे टुकडों में बढ़ जाएगा तो स्टाली ना करके अपना राज यहां कायम कर लेगा जैसा क उसने इस्टर्ण यॉरप के तमाम देशों पर आज़े कायम किया था कहने का ताथ पर मेरा यह है कि यह मिक्स्ड इकॉनमी यह पब्लिक सेक्टर और यह जॉइन्ट सेक्टर और प्राइवेट सेक्टर की जो इंस्टुमेंटालिटी थी जो यह औजार था जो यह अधियार था जो भारत वर्ष में आजादी के लड़ाई के दौर से उसके गर्व से उत्पन को करके आया जो भारत के स्वायत तता भारत की आजादी भारत की अस्मिता पर आधारित था उसको आपको इस परित्रेक्ष में देखना पड़ेगा और नाइंटीवन तक आते आते भारत क का इसी स्थीती में आ गया कि ठीक है कि अब विदेशी मुद्रा हमारे देश में गर आएगी तो हमारे पाउं नहीं उखड जाएंगे जैसा कि एशिया के बहुत से देशों के साथ हुआ जिनके विदेशी मुद्रा लगी जैसे साउथ कोरिया में हुआ था 1998 में उनकी पूरी पूरी देशी मुद्रा लगी थी एक आएक पूरी विदेशी मुद्रा बाहर चली गई वहां के लोग बेरुजबार हो गए तो इस तरह से फॉरंड कापिटल के लगने का प्राइवेट सेक्टर के डेवलप्मेंट होने का क्या नेगेटिव इंपैक्ट हो सकता था भारत क उपर उन सब का भी एक समझदानी रख करके जवाहरलाल और इंद्रा गांधी और राजीव गांधी के यह जो पीरियड है पीजबे मुरार जी देशाई या चाहुद्री चरण सिंगा पीरियड है इन सब का प्लानिंग का मूल्य अंकन आप कर सकते हैं तो इनी शब्दों क साथ मैं आप लोगों से अपनी बात स्वाप्त कर रहा हूं और फिर मैं आपसे यह कह रहा हूं कि आप तो आइंटरनेट पर अबलेबल होगा आप जड़ा उसको भी देखेगा कि सेक्टर वाईज अग्रिकल्चर पर कितना पैसा लगाया जवाहरलाल ने इनर्जी पर कितन का फिर हम झाल कितना लगाया और लदियों के खाठाना नंगल बांद और यह तमाम चीज़ों पर कैसे पैसे लगए कैसे विष्टयालिओं 1939 में भारत के पास इतना पैसा नहीं था कि अपने लोगों को खाना खिला सके आपको पता होगा 1951 में रूस जैसे थोड़ी देर बंजर शब्द नहीं प्रयुक करूँगा नेकिन साइबीरिया और तुमाम ऐसे देचों वाला सबसे पहली बार भारत को अनाज ना जब कि हम 49 क है आप पास सफिसेंट अनाज है तो सब अनाज के बैक्राउंड में है कौन वो पहली जो पंचवर्षी ओजना के माध्यम से हाई येल्डिंग वराइटीज के माध्यम से अग्रिकल्चर के इंस्टिशूट खोलने के माध्यम से वह ज्यानिक तमाम जो लैब्स वगरा के ख सब्सक्रामी कमिशन के उपर बहुत-बहुत धन्यवाद आप सभी लोगों को धन्यवाद कोई अगर क्वेश्चन बनेगा तो कल चाहिए तो पहले क्वेश्चन पूछ लिएगा तो इन्हीं सब्दों के साथ मैं अपना वक्तव आज का समाप्त कर रहा हूं ठीक सब्सक्र आज का लेक्टर समाप्त किया जाएं हां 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 तो बहुत-बहुत धन्यवाद और बहुत अच्छा लगा आज आपके क्लास में हमां कितने बच्चे हैं तो वो बच्चे हमाली बात सुन रहे हैं सुन पा रहे हैं सब बहुत अच्छा लगा कि भाई सुने तो कल जो है वो लोग अपना प्रश्ण बनाएं थीक बात करेंगे जी जी से थीक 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 नाम बहुत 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 शुपकार